नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ निशु गुप्ता। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by PVY Astra Dreams Construction Private Limited. एक चारी में आवासीय जमीन 1 लाख रुपए प्रति कट्ठा।
प्रकृति को समर्पित लोक आस्था का महापर्व छठ उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ हुआ संपन्न। पूजा को लेकर श्रद्धालुओं में दिखा उत्साह। महापर्व छठ पूजा को लेकर जिले के विभिन्न गंगा घाटों पर सुरक्षा के दिखे पुख्ता इंतजाम। एसडीआरएफ की टीम गंगा नदी में थी तैनात। जल शक्ति मंत्रालय की 40 सदस्यीय टीम पहुंची bhagalpur. गंगा स्वच्छता को लेकर आम लोगों से सहयोग करने की की अपील। नमामि गंगे की टीम ने बरारी सीढ़ी घाट पर चलाया स्वच्छता अभियान। डीएम प्रणब कुमार ने गंगा स्वच्छता की दिलाई शपथ। और bhagalpur में सरपंच पति ने छठव्रती महिला पर फेंका बम, महिला की हुई मौत, आरोपी फरार। और अब खबरें विस्तार से। लोक आस्था का महापर्व छठ उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ संपन्न हो गया। इसके पूर्व जिले भर के विभिन्न गंगा घाटों और तालाबों में छठ व्रतियों की भीड़ उमड़ी रही। हजारों की संख्या में श्रद्धालुओं ने लोक आस्था के महापर्व में भगवान भास्कर को अर्घ अर्पित करने से पहले गंगा में डुबकी लगाई और पूरे विधि विधान के साथ सूर्य नमस्कार किया। वहीं बरारी घाट, सीढ़ी घाट, खिरनी घाट, बूढ़ानाथ घाट, मुसहरी घाट, हनुमान घाट समेत कई स्थानों पर छठव्रती नियम निष्ठा के साथ सूप और डाला लेकर पहुंचे। सभी छठ घाटों पर छठी मैया के गीत गूंजते रहे। साथ ही जिस मार्ग से छठव्रती गुजर रहे थे उसे भी आकर्षक ढंग से सजाया गया था। घाट पर श्रद्धालुओं को कोई असुविधा ना हो इसके लिए लाइट और झालर की व्यवस्था की गई थी। उत्साह के माहौल में कुछ घाट पर लोग आतिशबाजी भी करते दिखे।
लोक आस्था के महापर्व छठ को लेकर आज श्रद्धालुओं में काफ़ी उत्साह देखा जा रहा है। सुबह से ही छठ व्रती विभिन्न गंगा घाटों पर, छठ घाटों पर उमड़ रहे हैं और उदयमान सूर्य को अर्घ दे रहे हैं। शनिवार को स्थलचलगामी सूर्य को अर्घ दिया गया था और छठ में डूबते हुए सूर्य को भी अर्घ दिया जाता है और उगते हुए सूर्य को भी अर्घ दिया जाता है। इसी के साथ 4 दिवसीय लोक आस्था का महापर्व छठ आज संपन्न हो जाएगा। और आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि किस तरीके से श्रद्धालुओं की भीड़ है। लोग भगवान भास्कर को अर्घ अर्पित कर रहे हैं और प्रार्थना कर रहे हैं। सूर्य उपासना का यह महापर्व बिहार में विशेष रूप से काफ़ी उत्साह और उल्लास के साथ मनाया जाता है। और अगर बात करें सुरक्षा व्यवस्था की तो डीएम प्रणब कुमार और एसएसपी आशीष भारती स्वयं निगरानी रखे हुए हैं। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सलमान अनवर के साथ सैयद इनामुद्दीन, SILK TV, Bhagalpur.
महापर्व छठ को लेकर bhagalpur के विभिन्न इलाकों में अस्थायी छठ घाट का निर्माण किया गया था, जिसमें काफी संख्या में छठ व्रतियों और श्रद्धालुओं की भीड़ जुटी रही। सिकंदरपुर स्थित नगर निगम जोनल कार्यालय में अस्थायी छठ घाट बनाया गया था। वहीं घाट पर आकर्षक सजावट की गई थी। काफी संख्या में श्रद्धालुओं ने अस्ताचलगामी और उदयमान सूर्य को अर्घ दिया। इस दौरान पूरा इलाका भक्ति में डूबा रहा। वहीं kahalgaon घाट पर अर्घ देने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी रही। महापर्व को लेकर लोगों में काफी उत्साह देखा गया। वहीं naugachiya में भी काफी उत्साह और श्रद्धा के साथ महापर्व छठ मनाया गया। श्रद्धालुओं ने naugachiya के विभिन्न गंगा घाटों पर उदयमान सूर्य को अर्घ अर्पित किया। इस दौरान घाट पर छठी मैया के गीत गूंजते रहे। वहीं साकुंड में भी लोक आस्था का महापर्व श्रद्धा एवं उत्साह के साथ मनाया गया। 4 दिनों तक चलने वाले महापर्व का समापन उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ ही हो गया। लोक आस्था के महापर्व छठ को लेकर सभी घाटों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। जगह जगह पुलिस बलों के साथ दंडाधिकारी की तैनाती की गई थी। साथ ही किसी भी तरह की आपात स्थिति से निपटने के लिए क्विक रिएक्शन टीम मौजूद दिखी। वहीं छठव्रतियों की भीड़ को देखते हुए सभी गंगा घाटों पर बैरिकेडिंग की व्यवस्था की गई थी और सीसीटीवी के माध्यम से कंट्रोल रूम इस पर नजर रखे हुए था। वहीं छठ घाटों पर श्रद्धालुओं को कोई परेशानी ना हो, इसके लिए एसडीआरएफ की टीम लगातार गंगा में गश्ती कर रही थी। एसडीआरएफ के द्वारा सुरक्षा की क्या व्यवस्था की गई थी, इसको लेकर एसडीआरएफ इंस्पेक्टर कपिल देव से बात की SILK TV संवाददाता सैयद इनामुद्दीन ने।
महापर्व छठ को लेकर सुरक्षा की मुकम्मल व्यवस्था की गई है। गंगा घाट जो है तो उस पर सुरक्षा की व्यवस्था की गई है, मेडिकल की टीम लगाई गई है और एसडीआरएफ के टीम को लगाया गया है। हमारे साथ एसडीआरएफ के इंस्पेक्टर कपिल देव जी हैं, हम उनसे सीधा बात करते हैं कि सर किस तरीके से व्यवस्था की गई है।
पहले तो हमारे एसडीआरएफ की तरफ से चैनल को धन्यवाद। एसडीआरएफ bhagalpur में पूरा bhagalpur गंगा किनारे भिन्न भिन्न घाटों पर लगाया हुआ है, जो कल से 4 दिन से लगातार पेट्रोलिंग कर रहा है और चौकन्ने बरते हुए हैं, जिसके कारण अभी तक पूरी सुरक्षित है और आगे हम आशा ही नहीं उम्मीद करता हूं कि सुरक्षित रहेगा। यहाँ हम सुरक्षा के लिए अपने बोट द्वारा 3 बजे से पेट्रोलिंग कर रहे हैं और मेगाफोन से हर घाटों पर एडवर्टाइज किया जा रहा है, बताया जा रहा है कि असुरक्षित जगह पर ही स्नान करें, ब्रैकेटिंग को बाहर ना आए। जिला प्रशासन द्वारा जो भी ब्रैकेटिंग लगाया गया है उसके अंदर ही स्नान करें। जो चिन्हित खतरे वाली घाट है उसमें स्नान ना करें। और युवाओं से अनुरोध किया जा रहा है कि आप आज स्नान ना करें, तैराकी ना करें, सुरक्षित छठ व्रत करने दें। इससे आपको स्नान करने और तैरने से असुरक्षा असुविधा महसूस होती है छठ व्रतियों के, इसलिए आप आज स्नान न करें। और अभी तक युवाओं ने भी हमें साथ दिए हैं कि वो ज़्यादा स्नान नहीं कर रहे हैं और ज़्यादा तैर नहीं रहे हैं, जिससे पूरा सुरक्षा महसूस हो रहा है और अभी तक पूरा सुरक्षित छठ व्रत चल रहा है। धन्यवाद।
कितना सर बोट लगाया गया है एसडीआरएफ की ओर से?
bhagalpur में टोटल 8 बोट लगाया, सॉरी टोटल 7 बोट लगाया हुआ है और 3 बोट हमारा Munger गया है। कुछ टीम हमारे Munger में है जो Munger के भिन्न भिन्न घाटों पर सुरक्षा प्रदान कर रहा है। वहाँ एक एसआई और 13 जवान गए हुए हैं जो और 4 मोटर बोट जिसके द्वारा Munger में भी सुरक्षा दे रहा है। बाकी बचे हुए पूरी टीम हम bhagalpur के भिन्न भिन्न घाटों पर लगे हुए हैं, 7 बोट के साथ में है।
तो एसडीआरएफ के इंस्पेक्टर का कहना है कि जो सुरक्षा की व्यवस्था की गई है वो मुकम्मल व्यवस्था है। एसडीआरएफ की टीम लगातार गंगा घाटों में जो है तो निरीक्षण कर रही है और किसी भी तरह का अब तक अप्रिय घटना की कोई खबर नहीं आई है। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सलमान अनवर के साथ सैयद इनामुद्दीन, silk TV, Bhagalpur.
Bharat सरकार के राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, जल शक्ति मंत्रालय, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग की टीम शनिवार को bhagalpur के मुसहरी घाट पहुंची। टीम के पहुंचते ही जिला प्रशासन और केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ के पदाधिकारियों ने टीम का स्वागत किया। 40 सदस्यीय टीम का नेतृत्व विंग कमांडर परमवीर सिंह कर रहे थे। सैन्य बलों, वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं की टीम ने सबसे पहले गंगा घाटों का निरीक्षण किया और गंगा की साफ सफाई पर संतोष व्यक्त किया। वहीं नमामि गंगे के सदस्यों ने गंगा को स्वच्छ, निर्मल और अविरल बनाने के लिए आमजनों से सहयोग की अपील की। इसके पूर्व केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ के अध्यक्ष विष्णु खेतान ने गंगा महाआरती और नुक्कड़ सभा की जानकारी दी, जबकि अनुराधा खेतान और पंडित जटाशंकर मिश्र ने उच्च स्तरीय टीम को गंगा किनारे गंगा महाआरती कार्यक्रम में भाग लेने की अपील की। वहीं विंग कमांडर परमवीर सिंह ने कहा कि यह यात्रा 10 अक्टूबर को देवप्रयाग से शुरू की गई थी, जो 12 NOVEMBER को गंगा सागर में जाकर समाप्त होगी।
सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को और पूरे bhagalpur वासियों को छठ महापर्व छठ की शुभकामनाएं, बधाई। और ये हम सब लोगों का सौभाग्य है कि आज हम अंग प्रदेश में छठ के दिन ही हमारा आगमन हुआ है। अच्छा भी बहुत लग रहा है। और जैसा कि आप सब जानते हैं शायद कि ये अभियान जो है ये पिछले 10 तारीख को ही, 10 अक्टूबर से शुरू हुआ था देवप्रयाग से, और ये 12 NOVEMBER को जाके गंगा सागर तक जाएगा। तो ये पूरी लेंथ जो है हमारी टीम जो है मुख्यतः इसमें सेना के लोग हैं, जल सेना, स्थल सेना, वायु सेना के लोग हैं। विंग कमांडर जो हैं ये इस टीम का नेतृत्व कर रहे हैं।
तो मैं सब लोगों को जानकारी देना चाहूँगा कि 2013 में मैंने देवप्रयाग से गंगा सागर तक राफ्टिंग के माध्यम से मैं पहले जा चुका हूँ। तो गंगा की यात्रा में पहले ये पहली नहीं है जो आज मैं आपके समक्ष।
2015 में मैं दोबारा से तैरते हुए गया था देवप्रयाग से गंगा सागर तक। तो मैं पहला इंसान हूँ जिसने तैरते हुए गंगा को पूरा पार किया था। और 4 वर्ष के बाद आज 2019 में मैं यहाँ दोबारा आया हूँ, ये एक्सपीडिशन को लीड कर रहा हूँ मैं।
गंगा स्वच्छता को लेकर दिल्ली से bhagalpur पहुंचे टीम के सदस्यों ने बरारी पुल घाट पर सफाई अभियान चलाया। सफाई अभियान में जिला प्रशासन के पदाधिकारी एवं नमामि गंगे की टीम ने पूरे श्री घाट की साफ सफाई की, साथ ही आम लोगों को गंगा की स्वच्छता के लिए जागरूक किया। इसके बाद सैंडिस कंपाउंड से एक रैली निकाली गई। रैली में शामिल सदस्यों ने स्वच्छता के प्रति लोगों को जागरूक किया। वहीं डीएम प्रणब कुमार ने रैली को संबोधित करते हुए गंगा सफाई के प्रति सजग रहने, पॉलीथीन का प्रयोग नहीं करने एवं दूसरे को भी इसके लिए प्रेरित करने और गंगा को गंदा नहीं करने का शपथ दिलाया। इस मौके पर डीआरडीए निदेशक प्रमोद कुमार पांडे, डीपीआरओ बिंदुसार मंडल सहित कई अधिकारी एवं समाजसेवी मौजूद थे। bhagalpur में सरपंच पति ने छठवर्ती महिला पर बम फेंक दिया। घटना में महिला के शरीर के चिथड़े उड़ गए। गंभीर अवस्था में इलाज के लिए महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी मौत हो गई। घटना मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के नूरपुर पंचायत स्थित करेला गांव की है। जानकारी के अनुसार छठ पर्व की खुशी में कुछ बच्चे पटाखे फोड़ रहे थे। पटाखा के शोर से परेशान नूरपुर पंचायत के सरपंच पति कारू यादव ने बच्चों को पटाखा फोड़ने से मना किया। इसी दौरान खरना के लिए दूध लाने जा रही छठवर्ती निर्मला देवी बम की चपेट में आ गई, जिससे उसके शरीर के चिथड़े उड़ गए। वहीं घटना की सूचना मिलते ही सिटी एसपी सुशांत कुमार सरोज नाथनगर और मधुसूदनपुर पुलिस के साथ मौके पर पहुंची और घटना की जांच में जुट गई। सिटी एसपी ने कहा कि आरोपी को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। फिलहाल पुलिस आरोपी की गिरफ्तारी के लिए विभिन्न ठिकानों पर छापेमारी कर रही है।
जानकारी ये मिली कि पटाखा को लेकर के बच्चे पटाखा चला रहे थे। ये जो कारू यादव है, सरपंच पति है, बच्चों से विवाद हुआ पटाखा छोड़ने को लेकर के। उसी विवाद के कारण कारू ने अपने घर से बम नीचे फेंका। बम फेंकने से वहाँ से महिला गुजर रही थी, जिसको बम लग गया और वो जख्मी हो गई और ऑन स्पॉट वो उनका डेथ मतलब मृत्यु उनकी हो गई।
वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए silk TV.
लोक आस्था के महापर्व छठ पर्व समस्त ग्राम पंचायतवासी माताएं बहनों एवं समस्त प्रखंडवासियों माताएं बहनों एवं समस्त जिलावासियों माताएं बहनों सभी को लोक आस्था महापर्व के छठ पर्व के हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं।
तमाम शिक्षक, अभिभावक और छात्र छात्राओं को दीपावली एवं छठ की हार्दिक शुभकामनाएं।
मैं आशुतोष चंद्र मिश्रा, प्रधानाध्यापक, मध्य विद्यालय jagdishpur.
नमस्कार, मैं हूं बबलू। मैं इस पवित्र छठ पूजा के अवसर पर आप लोग को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। मैं चाहता हूं सब लोग एक साथ मिल के इस पूजा के अवसर पर साथ में ही पूजा मनाएं और छठ त्यौहार खुशी खुशी मनाएं।
मैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार यादव, प्रभारी सदर अस्पताल फुल्ली डूमर बांका की ओर से प्रकृति को समर्पित लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा की ढेर सारी बधाई देता हूं।
मैं doctor Sarita Kumari, LND project +2 girls school Bausi Banka की ओर से समस्त देशवासियों को लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा की ढेर सारी बधाई देती हूँ। मैं प्रेमलता देवी, मुखिया उत्तरी कोजी फुल्ली डूमर बांका की ओर से समस्त देशवासियों को लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा की ढेर सारी बधाई देती हूँ।
मैं डॉक्टर सुनील कुमार शुक्ला, अध्यक्ष प्रखंड शिक्षक संघ sanhola की ओर से समस्त देशवासियों को लोक आस्था के महापर्व छठ की शुभकामनाएं देता हूं।
अगर शहरों में रहने की तमन्ना हो तो क्यों ना एक घर अपना हो। अगर PVY आस्था ड्रीम्स आपका अपना हो तो क्यों बाजारे महफिल में भटकना हो। PVY Aastha dreams construction private limited लेकर आया है 1 लाख रुपए प्रति कट्ठा में आकर्षक स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस प्रोजेक्ट में पहले पोजीशन पाएं, फिर रजिस्ट्री कराएं। 30 फीट चौड़ी सड़क, नाली, 24 घंटे बिजली, पार्किंग, जिम, हॉस्पिटल एवं अन्य कई सुविधाओं के साथ वास्तु को ध्यान में रखकर बनाया गया मंदिर और चिल्ड्रन पार्क भी। PVY Aastha dreams construction private limited मासिक किस्त मात्र 10,000 पर उपलब्ध, तो अभी बुकिंग कराएं मात्र 51,000 रुपये में। आवासीय जमीन मात्र 1 लाख रुपए प्रति कट्ठा, तो जल्दी फोन उठाएं और संपर्क करें 7070909894, 8210975763, 7542931524, 6200102297, Balua Tola, Karela, Nathnagar, Bhagalpur.
Break के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं SILK TV। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। आगामी bhagalpur महोत्सव को लेकर रविवार को पटल बाबू रोड स्थित अंगार कॉम्प्लेक्स में नागरिक विकास समिति की ओर से बैठक आयोजित की गई। बैठक के दौरान समिति के पदाधिकारियों ने महोत्सव के आयोजन को लेकर विस्तारपूर्वक चर्चा की। समिति के सलाहकार रमन कर्ण ने बताया कि bhagalpur महोत्सव की तैयारी में काफ़ी कम समय बचा है। इसके लिए उन्होंने समिति के सभी सदस्यों से तैयारी में जुट जाने की बात कही। वहीं समिति के अध्यक्ष जियाउर रहमान ने कहा कि इस बार महोत्सव को और भी भव्य बनाने का प्रयास किया जाएगा। इस मौके पर विजया मोहिनी, जिमी क्वाड्रेस, सत्यनारायण शाह, प्रोफेसर रोज, गोविंद अग्रवाल सहित कई सदस्य मौजूद थे।
bhagalpur मुसहरी घाट पर रविवार को परिधि और एक्शन एड के संयुक्त तत्वाधान में जल मंच का आयोजन किया गया। वहीं परिधि के निदेशक उदय ने कहा कि छठ सूर्य और जल स्रोतों की उपासना का पर्व है। राहुल ने कहा कि जल और जल स्रोत पूजनीय है, इसलिए इसके महत्व को समझना आवश्यक है। वक्ताओं ने आम लोगों से जल संचय करने और प्राकृतिक संसाधनों की सीमित इस्तेमाल करने की अपील की। मौके पर मनोज रामचरित्र सिंह, गीता देवी समेत कई सदस्य मौजूद थे।
यह जो छठ का त्यौहार है, ये सूर्य की उपासना के साथ साथ जल स्रोतों के उपासना का भी त्यौहार है। हमारे पुरखों ने ये समझा था कि ये जो जल स्रोत हैं, नदी, तालाब, ये बहुत ही उपयोगी हैं हमारे लिए, इसलिए हम सब इनकी उपासना करें, पूजा करें। और ये पानी ख़त्म हो रहा है, नदियाँ मर रही हैं, तालाब समाप्त हो रहा है, नदियाँ को प्रदूषित किया जा रहा है, उसे बांधा जा रहा है। इसलिए इस छठ में आकर के इस जल मंच के माध्यम से हम ये संदेश दे रहे हैं कि अपनी नदियों को, पानी को, तालाब को बचाइए। पानी बचाइएगा तो आपकी ज़िंदगी बचेगी, हम बचेंगे, हमारी संस्कृति बचेगी।
हजरत मोहम्मद साहब के यौम पैदाइश पर 10 NOVEMBER को विभिन्न मुस्लिम मोहल्लों से मोहम्मदी जुलूस निकाला जाएगा। इसको लेकर रविवार को खानका शबाजिया में बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता सजादा नशीर सैयद शाह मोहम्मद इंतकाब आलम शहबाजी ने की। जुलूस को लेकर सजादा नसी ने विभिन्न मस्जिदों, इमाम और समाज सेवियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया। बैठक में निर्णय लिया गया कि किसी भी जुलूस में डीजे नहीं बजाया जाएगा और जुलूस निकलने से पूर्व संबंधित थाना से रूट का परमिशन लेना अनिवार्य है। वहीं मौलाना फारूक आलम अशरफी ने मोहम्मदी जुलूस के दौरान आपत्तिजनक नारा नहीं लगाने की अपील की, साथ ही इमरजेंसी सेवा को बाधित नहीं करने की बात कही। मौके पर वर्दी खान समेत कई लोग मौजूद थे। बिहार के bhagalpur स्थित बरारी सीढ़ी घाट पर केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ और नगर निगम के संयुक्त तत्वाधान में प्रतिदिन भव्य महागंगा आरती का आयोजन किया जा रहा है। रविवार को जल शक्ति मंत्रालय की टीम एवं नगर निगम की ओर से गंगा घाट पर भव्य महाआरती की गई। आरती के बाद जल शक्ति मंत्रालय की टीम ने नियमित गंगा आरती को लेकर केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ और नगर निगम के द्वारा किए गए प्रयास की जमकर सराहना की। वहीं टीम के सदस्यों ने गंगा की अविरलता और निर्मलता के लिए गंगा को स्वच्छ रखने की शहरवासियों से अपील की। गंगा महाआरती में नगर आयुक्त जयप्रियदर्शनी, उप नगर आयुक्त सत्येंद्र प्रसाद वर्मा, पंडित जटाशंकर मिश्र, विष्णु खेतान, अनुराधा खेतान एवं प्रशासनिक अधिकारी के अलावा काफी संख्या में नमामि गंगे के सदस्य मौजूद थे।
गंगा आरती आज हम लोग बहुत सेलिब्रेशन में किया हुआ एंड हमारा टीम आया है फ्रॉम दिल्ली, तो टीम के साथ आज गंगा आरती करने में बहुत खुश हो गया हमारा। एंड टुमारो टीम जा रहा है यहाँ से, डिपार्चर है कल 8 8:30 में, तो बहुत एक अवेयरनेस आया हुआ लोग के पास, I am sure. And हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको कंटिन्यू करना है। एवरीडे सिर्फ गंगा आरती नहीं चाहिए और उसके अलावा भी अवेयरनेस चाहिए एंड साफ सफाई करना है अराउंड गंगा। तो I hope we will do it.
चलते चलते फिर से एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by PVY Aastha Dreams Construction Private Limited. एक चारी में आवासीय जमीन 1 लाख रुपए प्रति कट्ठा।
प्रकृति को समर्पित लोक आस्था का महापर्व छठ उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ हुआ संपन्न। पूजा को लेकर श्रद्धालुओं में दिखा उत्साह। महापर्व छठ पूजा को लेकर जिले के विभिन्न गंगा घाटों पर सुरक्षा के दिखे पुख्ता इंतजाम। एसडीआरएफ की टीम गंगा नदी में थी तैनात। जल शक्ति मंत्रालय की 40 सदस्यीय टीम पहुंची bhagalpur. गंगा स्वच्छता को लेकर आम लोगों से सहयोग करने की की अपील। नमामि गंगे की टीम ने बरारी सीढ़ी घाट पर चलाया स्वच्छता अभियान। डीएम प्रणब कुमार ने गंगा स्वच्छता की दिलाई शपथ। और bhagalpur में सरपंच पति ने छठव्रती महिला पर फेंका बम, महिला की हुई मौत, आरोपी फरार। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।